इस topic is boundary condition जो BS level का हम डिटेल में पढ़ेंगे boundary condition boundary condition में सबसे पहले हमारे पास electric field के बारे में पढ़ेंगे कि electric field हमारे पास इक्वल होता है one by four pi E naught Q by R square. अगर हम एक चार्ज कंसीडर कर रहे हैं, वो चार्ज अपने गिर्द क्या बना रहा है? Electric field. अगर हम अगर इस फॉर्मूले से देखें तो हमें इस रिलेशन से ये पता लगता है कि electric field जो होती है चार्ज की, वो डिस्टेंस बढ़ाने से कम हो जाती है और स्क्वायर टाइम्स कम होती है। तो अगर हम इस चार्ज को दूर लेके जाएं तो इसके ऊपर फील्ड क्या होगी? कम लगेगी। तो electric field और आर का अगर हम रिलेशन देखें तो वो क्या है? Electric field क्या हो रही है? कम हो रही है, कम हो रही है, कम हो रही है। अगर हम आर को क्या कर रहे हैं? बढ़ा रहे हैं। तो मतलब इस तरह से इनका इन्वर्स में रिलेशन है। अगर हम इस ग्राफ को देखें तो ये क्या है? एक कॉन्टीन्यूटी नज़र आ रही है इस ग्राफ में। इसी तरह अगर हम ये चार्ज है, ये सेकंड पे एक चार्ज है और ये अपने गिर्द क्या बना रहा है? Electric field बना रहा है। अब इसकी electric field लाइंस क्या हैं? इस तरह से। अब इसके आगे अगर हम एक शीट रख दें, वो शीट क्या है? अगर सरफेस चार्ज डेंसिटी की शीट, मतलब कि ये हमारे पास क्या है, एक शीट ऑफ चार्जेस रख दें, इसमें सिग्मा चार्जेस जो हैं वो चार्जेस की शीट्स है। अब शीट रखने से क्या होगा कि electric field में डिसकॉन्टिन्यूटी आ जाएगी। कैसे आएगी? अगर मेरे पास ये शीट है तो ये शीट क्या करेगी? इधर से भी electric field लाइंस बनाएगी, इसके चार्जेस जो इधर हैं वो इधर electric field लाइंस बनाएंगे और जो इस तरफ हैं वो electric field लाइंस इस तरफ को बनाएंगे। अब गौर से देखो कि यहाँ पे, यहाँ पे अगर देखें तो ये चार्ज की क्या है, चार्ज की भी electric field लाइंस है। अब चार्ज की जो ये वाली electric field लाइंस है ये यहाँ से पास आउट कर रही हैं। अब इस पूरी शीट की ये वाली और चार्ज की ये वाली, इनकी डायरेक्शन क्या है? ऑपोजिट। एक की डायरेक्शन ये है और एक की डायरेक्शन क्या है? ये। तो अगर इनकी डायरेक्शन ऑपोजिट है तो ये तो क्या कर देगी? कैंसिल कर देगी और यहाँ पे क्या आ जाएगा? Electric field की डिसकॉन्टिन्यूटी आ जाएगी। जबकि अगर हम इस साइड पे देखें तो चार सरफेस की ये जो हमने शीट रखी है इसमें से जो electric field लाइंस निकल रही है उसकी डायरेक्शन क्या है? इस तरफ। और जो चार्ज की electric field लाइंस की डायरेक्शन है वो भी इस तरफ है। जब सेम डायरेक्शन है तो यहाँ पे क्या होगी? यहाँ पे ये फील्ड को और बढ़ा देगा। तो यहाँ पे तो हमें कॉन्टीन्यूटी मिली, लेकिन यहाँ पे फील्ड लाइंस क्या हो रही हैं? कम कर रहा है ये, यहाँ पे बढ़ा रहा है क्योंकि सेम डायरेक्शन है, इधर ऑपोजिट डायरेक्शन है, इसलिए यहाँ पे फील्ड लाइंस क्या होंगी? कम हो जाएंगी। तो यहाँ पे हमें डिसकॉन्टिन्यूटी मिलती है, यहाँ पे हमें क्या मिलती है? कॉन्टीन्यूटी। अब अगर हम इसका ग्राफ देखें तो हमारे पास ई और आर का आपस में क्या ग्राफ था? ये जो कि कॉन्टीन्यूटी में था, ठीक है, ये ई था और आर। अब अगर हम देखें यहाँ पे अगर हम सरफेस चार्ज डेंसिटी को रख दें, ठीक है, यहाँ पे मैंने क्या किया, एक सरफेस चार्ज डेंसिटी रख दी है, तो उसने इस तरफ वाले को क्या किया है, यहाँ वाले के जो electric field lines का मैग्नीट्यूड था उसको वो कम कर रहा है। तो यहाँ पे जो यहाँ की electric field lines बनेंगी उसको वो क्या करेगा, इस तरह से कम कर रहा है। जैसे ये कम होती हुई आ रही थी, देन यहाँ से बढ़ रहा था, तो हमारे पास ये यहाँ तक क्या होगा, कम होगा। फिर उसके बाद उसने क्या किया है, जो इस तरफ वाली हैं उनके मैग्नीट्यूड को ये क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है। तो यहाँ पे इसके मैग्नीट्यूड को क्या करेगा, बढ़ाएगा। तो ये जहाँ पे सरफेस रखने से क्या आ गई है, एक डिसकॉन्टिन्यूटी आ गई है। तो ये वाला यहाँ वाला जो मेरे पास एक एरिया आया, इसमें क्या आई है, इसमें डिसकॉन्टिन्यूटी आई है। और यहाँ पे मेरे पास क्या थी, ये कॉन्टीन्यूटी आ रही थी, देन उसके बाद ये सरफेस रखने की वजह से क्या आ गई, डिसकॉन्टिन्यूटी आ गई। तो बाउंड्री कंडीशन हमें यही बताता है कि जब हमारे पास electric field lines surface में से पास करती हैं तो उसमें क्या होता है कि electric field lines में डिसकॉन्टिन्यूटी आ जाती है। चार्जेस की वजह से क्या होगा, डिसकॉन्टिन्यूटी आ जाएगी। अब हमने देखना है कि यहाँ पे ये जो बाउंड्री जो है यहाँ पे गुजरने, यहाँ से जो गुजरे हैं उसको क्या किया इसने, बढ़ा दिया है, इस वाले को कम कर दिया। अब इन दोनों के अफेक्ट को हमने देखना है। अब हमने दो electric field lines लेनी है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, दो पॉइंट चार्जेस, यहाँ पे हमने दो पॉइंट चार्जेस ले लिए, ठीक है। अब इन दो पॉइंट चार्जेस को मैंने बहुत क्लोज लिए, दो पॉइंट चार्जेस हैं। अब दोनों पॉइंट चार्जेस की क्या होगी, electric field lines होगी। इस वाले पॉइंट चार्ज की हमारे पास ई वन electric field है और जो दूसरा वाला है इसकी मेरे पास जो electric field है वो क्या है, ई टू। अब मेरे पास ये दो पॉइंट चार्जेस जो हैं ये क्या है, ये बहुत करीब है, तो ऑलमोस्ट इनकी electric field भी क्या होगी, सेम होगी। क्यों सेम है, क्योंकि ये दो पॉइंट चार्जेस जो हैं ये बहुत करीब हैं। अब हम इन जो दो electric field है, ये दो electric field क्या होता है, वेक्टर होता है, तो हम अगर इसको दो कंपोनेंट में रिजॉल्व कर लें, मींस कि इसका हॉरिजेंटल कंपोनेंट और वर्टिकल कंपोनेंट बना लें, तो वो क्या होगा, इस तरह से मैंने इसका एक क्या किया है, हॉरिजेंटल कंपोनेंट बना लिया, इसका भी ब्लैक वाला हॉरिजेंटल कंपोनेंट है और ये जो पर्पल से बनाया हुआ है ये इसका क्या है, इसका वर्टिकल कंपोनेंट है। अब जो हॉरिजेंटल कंपोनेंट है उसको मैं डिनोट करूँगी ई वन डबल प्राइम और ये चीज़ क्या हो जाएगी, E two double prime, means के ये इसका क्या है, ये इसके हॉरिजेंटल कंपोनेंट्स हैं। अब मेरे पास जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स हैं इसको मैं कैसे लिखूँगी, ये ई टू वाले का है और ये ई उसके ऊपर ऐसे छोटा सा परपेंडिकुलर डाल लिया, इट मीन्स कि इसका वर्टिकल कंपोनेंट है, और ये ई टू ई वन का वर्टिकल कंपोनेंट। अब अगर ये पॉइंट जो है वो बहुत क्लोज़ हैं और इनकी electric field भी हमने ऑलमोस्ट सेम कही थी क्योंकि ये बहुत क्लोज़ हैं, तो इनके जो दोनों कंपोनेंट्स हैं वो भी क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। जैसे कि अगर इसका ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स है तो ये दोनों भी क्या होंगे, ये दोनों भी ऑलमोस्ट सेम ही होंगे। और इनके ये वाले जो दोनों कंपोनेंट्स हैं वर्टिकल कंपोनेंट्स, ये दोनों भी क्या होंगे, ऑलमोस्ट सेम होंगे। और रीज़न यही है कि ये दोनों पॉइंट चार्जेस, जो दोनों चार्जेस हैं ये क्या है, बहुत क्लोज़ हैं, इसीलिए इनकी जो है ये सारी चीज़ें जो हैं वो ऑलमोस्ट सेम है। ये तब की फिगर है, ये तब की बात है जब हमारे पास कोई सरफेस चार्ज डेंसिटी बीच में इंट्रोड्यूस नहीं हुई हुई थी। जब हम इंट्रोड्यूस कर देते हैं तब तो एक डिसकंटिन्यूटी आ जाती है ना। अब हमने इसी, इसी तरह देखना है कि अगर हम इन दोनों चार्जेस के दरमियान में अगर एक सरफेस चार्ज डेंसिटी को रख दें तो तब इनके, इनमें क्या इफेक्ट आएगा। अब हमने क्या करना है, इनके दरमियान चार्ज सरफेस को इंट्रोड्यूस करवाना है तो एक शीट को इनके दरमियान रखना है। तो ये क्या है, एक शीट ऑफ चार्जेस ले ली मैंने, जिसमें क्या है सिग्मा चार्जेस। अब इसमें क्या थे मेरे पास दो पॉइंट्स है, तो मुझे इसमें भी क्या बनाने पड़ेंगे, दो पॉइंट्स। अब एक पॉइंट ये जो कि मेरे पास क्या है, इस शीट के ऊपर वाली डायरेक्शन में, ऊपर वाली सरफेस पे है, और एक पॉइंट जो दूसरा है वो क्या है, शीट की अपना डाउनवर्ड वाली में है, मतलब कि शीट के जो नीचे है उसमें ये पॉइंट है और ये जो है वो उसकी अपवर्ड सरफेस पे है। अब इसका अगर हम, अ, इसके जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट थे वो बना लें तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की डायरेक्शन क्या है, ये, ये चीज़ क्या है, ई वन डबल प्राइम, ठीक है, मीन्स के इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। देन अगर इसका बना लें तो इसका भी क्या है, ई टू डबल प्राइम। अब जब हमने इसमें, इसमें भी हम, हमने शीट रखी थी तो क्या हुआ था, यहाँ पे इलेक्ट-, चार्जेस की अपनी electric field लाइंस थी, जो कि एक की डायरेक्शन इस तरफ थी और इस वाले की डायरेक्शन क्या थी, इस तरफ। तो इस शीट में भी तो क्या है चार्जेस, इनकी भी तो कोई अपनी electric field होगी, तो ये इसकी जो electric field बनेगी उसकी डायरेक्शन क्या होगी, ये ऊपर वाला जो चार्ज बनाएगा वो क्या बनाएगा, electric field बनाएगा इस डायरेक्शन में अपवर्ड, और जो ये वाला बनाएगा electric field बनाएगा वो क्या बनाएगा, डाउनवर्ड, ठीक है। सेम इस तरह, इस तरह इसकी डायरेक्शन ये थी और ये थी, इसी तरह इसकी भी जो, ए, इस शीट के अंदर जो चार्जेस हैं वो electric field लाइंस जो बनाएंगे ये वो वाली electric field लाइंस हैं, एक की अपवर्ड डायरेक्शन और एक की डाउनवर्ड डायरेक्शन।
अब अगर हम इसमें देखें तो ये क्या बना रहा है, इसके दरमियान परपेंडिकुलर, मतलब कि इनके दरमियान क्या बन रहा है, 90 का एंगल बन रहा है। तो ये इसका मतलब कि ये जो electric field lines हैं ये हॉरिजेंटल वाले पे क्या कोई अफेक्ट डाल सकता है, नहीं डाल सकता, ठीक है। तो ये इस वाले कंपोनेंट पे क्या कोई अफेक्ट नहीं डालेगा। तो इधर लिख दो कि नो अफेक्ट, अभी तक इसने इस पे कोई अफेक्ट नहीं डाला। Then हम उसके बाद इस पे, अ, इसका दूसरा वाला एक हमने अभी ये वाली साइड ली है, ये वाला कंपोनेंट इसका रहता है, तो ये वाला मैं इस वाली फिगर में लूँगी ताकि इसमें कंफ्यूजन ना हो जाए, ताकि ये सारा गिचमिच ना हो जाए, तो मैं इसमें बनाऊँगी दूसरी वाली साइड लेके। फिर देखेंगे कि इस वाले कंपोनेंट पे कोई फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता। उसी तरह मैंने क्या लिए, अब ये सारी बातें वही हैं, ठीक है। इस तरह यहाँ तक मैं सेम ड्रॉ कर रही हूँ। ये तो इसका क्या हो गया, हॉरिजेंटल कंपोनेंट हो गया, और ये ठीक है, अ, और ये जो पर्पल से बनाई थी ये चीज़ क्या थी, ये चार्ज की अपनी electric field lines थी। अब उसके बाद मैंने क्या बनानी है, इसका ये वाला कंपोनेंट। तो इसका ये वाला जो वर्टिकल कंपोनेंट है वो भी किस तरफ है, इसी तरफ, जो कि क्या है ई वन। और अगर मैं इसका देखूं तो इसका भी, अ, जो हॉरिजेंटल वर्टिकल कंपोनेंट है वो उसकी भी डायरेक्शन क्या है, अपवर्ड, जो कि है ई टू वर्टिकल कंपोनेंट। अब इस केस में जो electric field lines है उसकी डायरेक्शन ये है और इस, इसकी electric field की क्या है, इस तरफ है। तो ये तो क्या कर देगा इस चीज़ को, अ, इसकी डायरेक्शन ऑपोजिट है, तो इसके मैग्नी-, electric field lines के मैग्नीट्यूड को क्या कर देगा, कम कर देगा, सेम उसी तरह जिस तरह यहाँ पे इनकी डायरेक्शन क्या थी, ऑपोजिट थी। जबकि इस केस में अगर हम देखें तो electric field lines की डायरेक्शन और जो, अ, कंपोनेंट है उसकी डायरेक्शन क्या है, सेम है। तो ये electric field lines के मैग्नीट्यूड को क्या करेगा, बढ़ा देगा, सेम इसी तरह जिस तरह में या जिस तरह इस वाले केस में था, क्योंकि इनकी डायरेक्शन क्या है, सेम है। अब इनके ऊपर तो क्या है, इनका 90 का एंगल बन रहा है electric field और इनका जैसे कि ये था, तो इस पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा ना, ठीक है। तो हम इन दोनों कंपोनेंट्स को अभी देख रहे हैं। अब उसके बाद मैंने ये दोबारा अगेन फिगर बनाई है, वो क्यों बनाई है कि जब हमारे पास इस केस में ये दोनों क्या थे, सेम थे। अब इस केस में ये चीज़ तो क्या है, सेम आई है, लेकिन ये क्या है, not same, ये सेम नहीं आए। ये चीज़ हमने देख ली ना कि ये सेम नहीं आए, एक का मैग्नीट्यूड बढ़ रहा है और एक का कम होगा, तो ये सेम तो नहीं आए ना। तो अगर हम इन दोनों पॉइंट्स के दरमियान क्या रख दें, कोई शीट रख देते हैं, तो उस केस में ये चीज़ सेम नहीं आती, ये सेम आएगा। अब इनके दरमियान क्या आ गया, अनइक्वालिटी आ गया। तो अनइक्वालिटी को चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, एक गॉसियन सरफेस बना लेंगे इसके ऊपर, ठीक है।
अब ये गॉशियन सरफेस जो है ये बहुत स्मॉल लेनी है हमने। अब ये क्यूब की एक फेस जो गॉशियन सरफेस है, ठीक है, दो ले ली, एक के ऊपर वाली के ऊपर एक पॉइंट लिया और नीचे वाली के जो है इसके ऊपर भी दूसरा पॉइंट ले लिया। अब यहाँ पे जो इनकी जो दरमियान विथ है, क्योंकि गॉशियन सरफेस क्या है बहुत स्मॉल है, तो इनकी विथ क्या है बहुत छोटी है। अगर विथ जो है वो बहुत छोटी है तो width is very small that d approaches to approximately approaches to zero. अब क्यूब के फेसेस तो आपको पता है कि ये सिक्स फेसेस होते हैं क्यूब के, ठीक है। अब इसके बाद ये जो ऊपर वाली सरफेस है इसका जो एरिया है, ठीक है, वो एरिया क्या है ए वन। ये वाली कौन सी सरफेस है, अपवर्ड सरफेस का। और जो नीचे वाली सरफेस का एरिया है वो क्या है, एरिया टू, जो कि क्या है डाउनवर्ड वाली सरफेस का है। अब इस गॉशियन सरफेस के अंदर ये पूरी क्या है शीट ऑफ चार्जेस, इस सरफेस के अंदर जो चार्जेस आए हुए हैं उसको हम क्या कहेंगे, क्योंकि ये सिग्मा चार्जेस है ना, तो इसके अंदर जो चार्जेस हैं इसके वो कितने आए हुए हैं, sigma A. Surface charge density क्या है, सिग्मा ए। अब मेरे पास ये गॉशियन सरफेस क्या है, पूरी क्लोज्ड है, तो इसका जो ए, अगर ये क्लोज है तो इसकी electric field क्या होगी, क्लोज electric field का इंटीग्रल क्या होगा, तो क्लोज सरफेस इंटीग्रल जो गॉशियन सरफेस का है वो किसके इक्वल होगा, ई डॉट डी ए। और चार्ज इनक्लोज्ड ओवर सरफेस होता है, तो चार्ज कितना इनक्लोज्ड हुआ है, सिग्मा ए, ये बात अभी बताई है, और अगर ओवर परमिटिविटी कांस्टेंट। अब क्यूब है, क्यूब की कितनी सरफेसेस हैं हमारे पास, सिक्स सरफेसेस होती हैं। तो अगर हम इस, इसकी क्यूब की देखें तो सिक्स सरफेसेस थी, लेकिन डिस्टेंस हमने क्या लिया था, विथ क्या ली हुई थी, वो हमने विथ और हाइट हमने बहुत स्मॉल ली हुई थी। तो इसका अगर इधर से लें, इधर से लें, या इस तरह से सारी सरफेसेस का लें तो वो डी जो है अप्रॉक्सीमेटली इक्वल्स टू ज़ीरो आ रहा है। तो सिर्फ ये वाली ऊपर वाली अपवर्ड सरफेस जहाँ पे चार्ज रखा हुआ है और जो डाउनवर्ड सरफेस जिस पे हमने चार्ज रखा हुआ है, हम सिर्फ ये दो सरफेसेस को कंसीडर करेंगे। तो अब हमने क्या करना है, हमने फ्लक्स को दो सरफेसेस में से स्प्लिट कर दिया, सिक्स में स्प्लिट नहीं किया, सिर्फ दो सरफेसेस में उसको स्प्लिट कर देंगे, क्योंकि विथ जो है, डिस्टेंस जो है जो हमने डी ली है वो बहुत स्मॉल ली है। और हमने जो सरफेस ऊपर वाली सरफेस थी इसके एरिया को ए वन कहा था, दूसरे वाले को क्या कहा था, ए टू कहा था। अब इन्हीं दोनों सरफेसेस के फ्लक्स को क्या कर देना है, ऐड कर देना है। अब इस केस में इसका तो कोई इफेक्ट था नहीं, तो electric field लाइंस किसकी वजह से बनी है, इन दोनों कंपोनेंट्स की वजह से बने हैं, ई वन में इसकी वजह से और ई टू में इसकी वजह से। अब अगर हम इस में देखें तो इस केस में जो electric field लाइंस हैं जो अपवर्ड सरफेस की हैं वो क्या है, electric field लाइन जो है वो ई नो इस कंपोनेंट की वजह से है, वो क्या है electric field लाइन अपवर्ड। अगर इसमें से देखें तो वो इधर ऊपर जा रही है लेकिन क्या है गॉशियन सरफेस के अंदर ही है, तो अगर गॉशियन सरफेस के अंदर है तो हम उसको क्या लेंगे, नेगेटिव, और इसकी फील्ड को क्या लेंगे, इसके फील्ड को लेंगे पॉजिटिव। और ये बात याद रखनी है कि ये किसकी वजह से फील्ड बनी है हमारे पास, इसकी वजह से, इसके इस कंपोनेंट की वजह से। तो हम इसको इस तरह से लिखेंगे इसका वो वाला कंपोनेंट और साथ में सरफेस एरिया क्या है इसका? ए लेकिन इसकी वजह से क्या होगा, इसकी हमने कहा था कि इसकी फ़ील्ड जो होगी वो नेगेटिव हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट जो है वो नेगेटिव साइन डाल रही हूँ और यहाँ पे इसकी भी वर्टिकल कंपोनेंट की वजह से था और साथ में ए अब यहाँ पे ए वन और ए टू दोनों का क्या है एरिया ही है तो मैंने इन दोनों को क्या ले लिया है ए के इक्वल ले लिया इस केस में। अगेन ये इक्वल हो जाएगा sigma A by E naught. तो यहाँ पे ए जो होगा वो ये कॉमन लेके इसके साथ कैंसिल हो जाएगा और इसका जो वर्टिकल कंपोनेंट्स का जो डिफरेंस हमें नज़र आ रहा है वो किसके इक्वल हो जाएगा? सिग्मा बाय ई नोट ठीक है? अब इसको आप क्या कर लो ई वन कर लो या ई टू कर लो या फिर ये लिख लो कि ई अबव वाले का या ई वन की जगह आप क्या लिख सकते हो कि ई अबव ऊपर वाले का और नीचे वाले का जो वर्टिकल कंपोनेंट्स में डिफरेंस आ रहा है वो कितना आ रहा था? अभी हमने कहा था ना कि सिर्फ इस वाले कंपोनेंट में डिफरेंस आ रहा है तो वो कितना डिफरेंस आ रहा है वो इसके इक्वल आ रहा है, ये चीज़ हमने फाइंड आउट कर ली है। अभी हमने देखा है कि इसके horizontal component sorry vertical component के लिए अब हम इसके हॉरिजेंटल कंपोनेंट में देखेंगे कि चेंज आता है या नहीं तो उस केस के लिए भी हमने क्या किया, सिंपल वही चीज़ है। अब हम गॉसियन सरफेस का जो फ्रंट वाला पार्ट था वो वाला सिर्फ हमने कंसीडर करना है इस केस में, ठीक है, क्योंकि electric field के लिए हम जो है वो यही वाला कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो ये इसके क्या हो गए, एक ये ये वाला कंपोनेंट है और एक इसका ये वाला कंपोनेंट है। इसमें हमने देखना है कि डिफरेंस है या नहीं। इसके लिए हम क्या लेंगे कि क्लोज इंटीग्रल जो होता है ई डॉट लाइन इंटीग्रल, ठीक है, ई डॉट डी एल, वो क्या होगा, ज़ीरो होगा। अब अगर हम इस सरफेस के भी देखें तो चार पार्ट्स बनते हैं, लेकिन जो ये वाली है ये हम ऑलरेडी कह चुके हैं कि विथ जो है या डी जो है वो बहुत स्मॉल है, तो हम इस चीज़ को अगर ये स्मॉल है अप्रॉक्सीमेटली इक्वल्स टू ज़ीरो है तो it mean इसकी ये वाली साइड और ये वाली साइड तो हमने लेनी ही नहीं है ना, ये वाली लेंगे ना ये वाली, पीछे क्या रह गई सिर्फ ये वाली अपवर्ड और ये वाली, ठीक है, दो सरफेसेस मेरे पास रह गए। अब मैं इन दोनों सरफेसेस को लूँगी और इन दोनों सरफेसेस में एक electric field लाइंस की ये जो है वो डायरेक्शंस क्या हैं ये, ठीक है। अब इस केस में जो इस इलेक्ट इसमें जो डायरेक्शन है वो क्या ले ली है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन आपने क्या ली है, एंटी क्लॉकवाइज। अब इसकी और फील्ड की डायरेक्शन क्या है, सेम है, इस वाले केस में सेम है, जबकि इस वाले में electric field की है और इसकी डायरेक्शन क्या है, ऑपोजिट है। इस वाले में सेम है, इस वाले में क्या हो गई है, ऑपोजिट। हमने ये दो सरफेसेस ली हैं क्योंकि हम डी एल ले रहे हैं ना, तो इस हम इसकी कंसीडर कर लेते हैं कि लेंथ जो है वो क्या है, एल है। तो अब इस केस में ये चीज़ क्या है, सेम में है, तो इसमें क्या होगा, ई टू का पैरेलल कंपोनेंट और साथ में क्या है एल नेगेटिव इस केस में क्योंकि डायरेक्शन क्या है ऑपोजिट है। तो इस केस में क्या होगा ई वन का पैरेलल कंपोनेंट पैरेलल नहीं सॉरी ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और साथ में एल अब ये चीज़ हम मेरे पास किसके इक्वल थी? ज़ीरो के। तो इसको मैंने इक्वल्स टू ज़ीरो रखा। अब इस केस में हमारे पास एल तो कैंसिल हो जाएंगे, इसलिए हमने एल लिया था। ई टू जो होगा वो इक्वल हो जाएगा ई वन। तो हमारे पास जो हॉरिजेंटल कंपोनेंट है वो क्या है, सेम रहा है, इसमें कोई चेंज नहीं आया, जबकि हमने इस वाले वर्टिकल कंपोनेंट में देखा है तो इसमें जो है वो चेंजेस आई हैं। अब इस चीज़ को आप क्या इसी तरह लिख सकते हो, ये वाली जो है वो बिलो की है और दूसरी जो है वो क्या है, अबव की। तो हम इस केस में क्या लिख सकते हैं कि E above is equals to E below. अभी तक हमने फाइंड आउट किया है कि इसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट्स में क्या डिफरेंस आया है। अब जो मेन electric field है वो तो ये थी, अब देखना है कि इनके दरमियान भी कोई डिफरेंस आ रहा है या नहीं। अब मेन electric field के दर क्या थी, ये पूरी फिगर उसी तरह से बन गई। अब इन दोनों के दरमियान हमने देखना है। तो इस रिलेशन से हमें यहाँ से क्या पता लगा है कि हमारे पास E above E above minus E below, ठीक है। हम इस ऊपर वाली इस इक्वेशन से क्या लिख सकते हैं, ये इक्वेशन बना सकते हैं। अब ये जो फर्स्ट वाली थी मेरे पास, इसको मैंने क्या नेम दिया था, इसको मैंने कहा था कि ये क्या है अबव, इसको हमने नेम दिया था ना, और इसको हमने क्या नेम दिया था, ई टू को बिलो। अब electric field क्या है, एक वेक्टर है। तो electric field अगर वेक्टर है तो हमें यहाँ पे इसको डायरेक्शन देनी होगी। एन यूनिट वेक्टर क्या देता है, एक वेक्टर के साथ जब हम लगाते हैं तो उसकी डायरेक्शन बताते हैं ना। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे एक सरफेस बनाई हुई थी, ठीक है, ये गॉसियन सरफेस आप लोगों ने बनानी है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने ऐसे करके गॉसियन सरफेस बना ली। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, एक इसके परपेंडिकुलर जो, क्योंकि ये एक परपेंडिकुलर है और एक क्या है इसके इस तरह से पैरेलल जा रही है, तो एक इन दोनों के लिए मुझे नॉर्मल सरफेस बनानी पड़ेगी, डायरेक्शन देनी पड़ेगी, और एक इन दोनों के लिए मुझे देनी पड़ेगी जो कि मेरे पास हो गई पी, ठीक है। क्योंकि एक को अगर मैंने एन दिया तो दूसरे को डिफ्रेंशिएट करने के लिए मैं उसको नेम दूंगी पी। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको, इसके कंपोनेंट को और इसके कंपोनेंट को ऐड और इसके वाले को और इसके वाले को ऐड करूँगी, ठीक है। अब ये जो अबव वाले थे हमारे पास, ये क्या थे, अबव अबव वाले, अबव वाले एक ये है और एक ये था। तो हमने सिंपल लिखा कि ई वन का एन यूनिट वेक्टर और ये जो ई, इसका क्या था, इसका पी यूनिट वेक्टर था ना, तो और इसका ई वन का, अच्छा अबव वाले ये थे, एक ई वन और ये ई वन का परपेंडिकुलर ये वाला कंपोनेंट जो कि वर्टिकल है और एक उसका हॉरिजेंटल जिसके साथ ये था। देन माइनस बिलो वाले इसी तरह लिखे। देन uh, मैंने ई वन की जगह क्या लिख दिया? Simple E above E above और ई टू की जगह बिलो और यहाँ पर भी बिलो। अब मैंने अबव और इसके वर्टिकल कंपोनेंट्स अबव और बिलो के क्या कर दिए, इकट्ठे कर दिए और अबव और बिलो के पर हॉरिजेंटल कंपोनेंट इकट्ठे कर दिए। इसके साथ एन यूनिट वेक्टर आया, इसके साथ पी यूनिट वेक्टर आया। देन उसके बाद अभी हमने ऊपर देखा था कि ई अबव का हॉरिजेंटल कंपोनेंट इक्वल होता है ई बिलो के हॉरिजेंटल कंपोनेंट के, तो यहाँ से ये इक्वल हो जाएंगे और ये कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। जब ये कैंसिल तो यहाँ पे ज़ीरो पीछे रह गया इसका ये वाला कंपोनेंट, वर्टिकल कंपोनेंट। अब ये हमने किया था कि इक्वल होती है sigma by charge by E naught के, तो चार्ज हमारे पास क्या है, क्यू बाय ई नोट और साथ में एन यूनिट वेक्टर आ गया। नेक्स्ट हम देखेंगे कि electric field का तो हमने देख लिया कि उसमें चेंज आया तो नहीं, तो electric field में हमारे पास चेंज आया है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में चेंज आया है, तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के लिए अगेन वही तो दो चार्जेस लिए थे, उनको सिर्फ नेम दे दिया कि एक चार्ज ए है और एक चार्ज हमारे पास बी है। ये तो हमने कहा था कि उनके दरमियान का डिस्टेंस क्या है, वो बहुत ज़्यादा अप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू क्या है, ज़ीरो के है। अब पोटेंशियल के लिए हम क्या लिखेंगे, V B minus V A, तो वी बी हम मीन्स के V above minus V below is equals to potential किसके इक्वल होता है, minus E dot D L. अब यहाँ पे हम क्या ले लेंगे, ए बी या A to B, A to B हमने ले लिया, पॉइंट था। अब अगर हमारे पास डी एल जो है वो क्या है, डी एल जो है वो बहुत स्मॉल है, इज़ वेरी स्मॉल, तो इस केस में हमारे पास ये चीज़ क्या हो जाएगी, ज़ीरो के। अगर ये ज़ीरो के इक्वल हो गई है तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि V above is equals to V below, means के इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में कोई चेंज नहीं आया, वो उसी तरह रही है। लेकिन हमारे पास जो electric field का रिलेशन था minus gradient del of V, minus gradient of V के, ये चीज़ हमारे पास इसमें तो चेंजेस आई थी, ठीक है। तो अब हम इसको कैसे लिखेंगे, माइनस डेल और वी हमारे पास क्या हो जाएगा, वी अबव प्लस, क्योंकि माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और V below is equals to E की वैल्यू क्या थी, सिग्मा बाय ई नोट और साथ में एन यूनिट वेक्टर। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, हम with respect to normal ले रहे हैं तो हम इसी से इसको क्या कर देंगे, डेरिवेट कर देंगे। जब डेरिवेट कर देंगे तो ये partial V above by partial N minus partial V below और यहाँ पे partial N is equals to minus by sigma N unit vector.
ठीक है, ये क्या किया है कि अबव माइनस को कॉमन लिया, फिर इधर माइनस आ गया और यहाँ पे ये इस तरह से बन गया और इसको डेरिवेट कर दिया विद रिस्पेक्ट टू एन। जब विद रिस्पेक्ट टू एन करेंगे तो पार्शियल वी बाई पार्शियल एन और ये derivative V N N unit vector. तो जब हमने इसको डेरिवेट किया, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, जब हमने इसको डेरिवेट किया तो हमारे पास क्या आया, ये वाली वैल्यू आ गई है, जबकि ये क्या है, एक कॉन्टीन्यूस फॉर्म है। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एक कॉन्टीन्यूस फॉर्म है, जबकि हमने electric field देखी थी तो वो कॉन्टीन्यूस नहीं था, वो क्या था, डिसकॉन्टीन्यूस हो रहा था। I hope you understand this lecture. Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।